हेलो ट्रेडर्स, तो कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका फिर से एक नए market analysis वीडियो में। तो दोस्तों भी आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कल के लिए निफ्टी और बैंक निफ्टी में क्या व्यू रहेगा हमारा, कहाँ पे हम बाय और सेलिंग का प्लानिंग बना सकते हैं, है ना। और कल अगर देखें तो कल nifty 50 का वीकली एक्सपायरी डे है। आज की अगर बात करें तो आज बैंक निफ्टी का डे था, तो कैसा एक्सपायरी आज रहा, पिछले दिन कैसा रहा, क्योंकि हमने बहुत दिन बाद आज वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, क्योंकि कि कुछ टाइम के मतलब काम के वजह से वीडियो अपलोड करने का, रिकॉर्ड करने का टाइम नहीं मिल रहा था। तो अभी फ्री हो गए हो, अभी रेगुलर वीडियो डालने की यहाँ पर मैं कोशिश करूँगा यहाँ पर डेली, है ना। तो ठीक है, तो चलिए अभी चार्ट की ओर चलते हैं और आज का market analysis वीडियो स्टार्ट करते हैं।
यह वीडियो केवल स्टॉक, निवेश और रणनीतियों से संबंधित और सामान्य जानकारी का विश्लेषण, सीखने और चर्चा करने के लिए है। मैं आपके लाभ या हानि के लिए जिम्मेदार नहीं हूं। कृपया निवेश करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से सलाह लें।
तो यहाँ पर अभी देखो nifty 50 का चार्ट आपके सामने 30 मिनट टाइम फ्रेम के ऊपर लगा हुआ है। तो अभी इतने दिनों यहाँ पर क्या हुआ, मंडे से लेकर वीकली एक्सपायरी भी हमने मतलब सॉरी वो वीकली एनालिसिस वीडियो भी हमने यहाँ पर नहीं डाला है, क्योंकि एक तो टाइम नहीं था और दूसरा रीज़न ये था कि कुछ खास था नहीं यहाँ पर मतलब अपडेट करने के लिए, क्योंकि ऑलरेडी हम पहले भी इन्हीं लेवल्स पे काम कर चुके हैं, इन्हीं लेवल्स पे यहाँ पर बात कर चुके हैं। और पिछले एक दो वीक्स का अगर आपने देखा होगा तो सारा कुछ हमने वहाँ पर मतलब आ, समझ चुके हैं ऑलरेडी कि इसमें क्या कर क्या क्या हम कर सकते हैं, कैसे क्या मूड माहौल अगर रहा है ना। और मार्केट अगर आप देखोगे तो दो हफ्तों से लगातार उसी के बीच में यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। अभी कहीं ब्रेकआउट्स हमें होते हुए देखने को मिल रहे हैं। निफ्टी ने ऑल टाइम हाई लगा दिया है यहाँ पर ये दो दिनों में, है ना। तो ठीक है, तो अभी मार्केट का मूड माहौल क्या है, अगर कोई मुझसे पूछना चाहेगा कि बुलिश या बियरिश, तो चार्ट के हिसाब से अगर देखें थोड़ा सा लंबा व्यू मतलब शॉर्ट टर्म ट्रेडर या इन्वेस्टर के हिसाब से मार्केट बुलिश है, ट्रेडर के हिसाब से अगर कोई पूछेगा तो मैं यहाँ पर न्यूट्रल जाना चाहूँगा। न्यूट्रल मतलब ट्रेडर समझ रहे हो ना, ट्रेडर इंट्राडे ट्रेडर की बात है। बाकी शॉर्ट टर्म व्यू के लिए, शॉर्ट टर्म व्यू के लिए भी मतलब आपको पता होना चाहिए कितना समय इसमें मतलब आ, तो वो सब बुलिश ही है। ट्रेडर की अगर बात करें अभी वो चाहे Swing Trading करते हो या इंट्राडे प्लानिंग करते हो तो उनके लिए अभी फ़िलहाल न्यूट्रल है। जितना मतलब वो लेवल्स के ऊपर यहाँ पर अभी फ़िलहाल ध्यान देंगे तो उतना ही उनके लिए परफेक्ट रहेगा और अच्छा यहाँ पर रहेगा। क्योंकि अभी मार्केट में अगर देखें मूड माहौल इंडिया का और ग्लोबली अगर मार्केट देखें तो दोनों की दिशा यहाँ पर अलग ही है। ग्लोबल मार्केट कहीं और चल रहा है, वहाँ पर कुछ आ, मतलब हमें और देखने को मिल रहा है और हमारा मार्केट सब कुछ को इग्नोर करते हुए आ, अलग दिशा में यहाँ पर जा रहा है। और देखिए ग्लोबल ऐसा ही नहीं कि यहाँ पर बस ग्लोबली मतलब वो रेड में या थोड़ा सा मतलब उतना भी पैनिक माहौल नहीं है, परंतु एक दबदबा सा है, सेलिंग प्रेशर मतलब मार्केट जो है अपने हाइस के आसपास टिक नहीं पा रहे। अगर गैप अप हो रहा है तो वहाँ से सेलिंग आ रही है, मतलब समझ लो ना, या तो फिर साइडवेज यहाँ पर चल रहे, तो हल्का फुल्का सा यहाँ पर दबाव है। दूसरा यहाँ पर क्या है कि क्रूड ऑयल और ये डॉलर की अगर बात करें तो वो लगातार यहाँ पर बढ़ रहे हैं, मतलब फिर से अपने हाइस के आसपास जा रहे हैं। क्रूड ऑयल अपना 92 के आसपास अभी उसी के ऊपर सस्टेन कर रहा है और वो भी मतलब लग रहा है कि अभी और भी आगे वो जाएगा 100 के आसपास। डॉलर 105 के आसपास फिर से आ रहा है, मतलब वो लगातार हायर हाई हायर लो लगातार लगाता हुआ जा रहा है। रुपया आज हमारा थोड़ा सा वीक पड़ा है यहाँ पर। तो ये सारी बातें मतलब जो अभी फ़िलहाल हमें यहाँ पर मार्केट्स में यहाँ पर हमारे चार्ट के ऊपर जो देखने को मिल रही है उसको कंटिन्यू करने के लिए हमारा हौसला नहीं बढ़ा रही है, समझ रहे हो ना। अगर इन सबको इग्नोर करें चार्ट के ऊपर, अगर हम सिर्फ देखें इन्वेस्टर के व्यू से तो वो सब ठीक है, परंतु हम यहाँ पर इंट्राडे ट्रेडर है, है ना, उन सबको भी यहाँ पर इग्नोर नहीं कर सकते, है ना। हमें सबको यहाँ पर ध्यान में मतलब सबका साथ सबका विकास लेके चलना पड़ता है। हालांकि मैं यहाँ पर किसी का मतलब वो समझ रहा हूँ ना, तो और यहाँ पर अगर देखें इंडिया विक्स अगर आप तीन दिन से अगर लगातार देखो तो लगातार वो यहाँ पर मतलब ग्रीन में आपको तीन परसेंट पाँच परसेंट, आज देखो तो डेढ़ परसेंट के आसपास, मतलब समझ रहे हो ना। तो आ, मैं क्यों कह रहा हूँ कि यहाँ पर हमें न्यूट्रल व्यू लेके जाना चाहिए, इसी कारण है कि कभी भी कुछ भी यहाँ पर हो सकता है कि जब तक एक प्रॉपर मतलब हमें एक कंफर्मेशन या एक प्रॉपर यहाँ पर हमें व्यू ना मिल जाए, सिर्फ चार्ट को ही यहाँ पर नहीं देखना है। हर बार मैंने आपको कहा है कि मार्केट के हिसाब से हमें हमारा व्यू चेंज करना पड़ता है, मतलब आ, करना आ, रहता है, है ना। कि हर बार ऐसा ही नहीं कि मैंने आपको कहा है कि जो है आपको एक बार मैंने क्रिकेट का एग्जांपल दिया था कि जो बॉलर्स होता है मतलब जो बैट्समैन को मतलब वो जब भी मतलब बॉलिंग करता है तो हर बार एक ही टाइप की वो बॉलिंग नहीं करेगा, समझ रहे हो ना, कि मतलब उसको सामने वाले को आउट करना होता है, बोल्ड करना होता है। तो आपको वो भी समझ लो कि यहाँ पर जो भी बड़ा पैसा जो भी है बड़ा पैसा, तो अपनी आ, मतलब हर एक समय हर एक टाइम के बाद वो अपनी स्ट्रेटजीज यहाँ पर बदलते रहेंगे। जैसे कि वो एक बॉलर बदलता है है ना, कि उनको भी मतलब प्रॉफिट कमाना है, ऐसा नहीं कि बस मार्केट को ऊपर लेते जब प्रॉफिट बुकिंग करना है उनको। प्रॉफिट बुकिंग, प्रॉफिट वो कहाँ से कमाएंगे, जब कोई सामने वाला लॉस करेगा, जैसे कि रिटेल ट्रेडर्स आ रहा है, जैसे जैसे कि F I D I I है सामने, तो कोई भी हो आ, वो अपनी रणनीतियाँ चेंज करते रहेगा। तो ये बात हमें यहाँ पर भूलनी नहीं है। हम क्या करते हैं रिटेल ट्रेडर्स, अगर मान लो कि लगातार हमें यहाँ पर जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि दो दिन अगर red red sorry green candle अगर हमें देखने को मिल जाती है तो हम समझ बैठते बैठते हैं कि यहाँ से मार्केट में बुलिश रैली आ गई। दो दिन रेड कैंडल यहाँ पर बनती हुई देखने को मिल गई तो आ, हम समझ लेते हैं कि यहाँ पर अभी बेरिश मार्केट स्टार्ट हो गया। ऐसा नहीं है दो दिन ही यहाँ पर नहीं देखना है, कभी कभार दस पंद्रह दिन, हफ्ता, पूरा हफ्ता रेड रेड कैंडल देखने को मिलेगी, ग्रीन कैंडल देखने को मिलेगी। तो मेरा सिंपल सा कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर हमें आदत नहीं बना लेनी है, है ना। ऐसा ही नहीं समझना है कि अभी मार्केट मतलब ओपन होते ही सुबह वो बस ग्रीन ग्रीन कैंडल यहाँ पर बनाता हुआ जा रहेगा जाएगा। तो ये एक न्यूट्रल व्यू लेने का मतलब वो सारा कुछ कहने का मतलब क्या है मेरा कि यहाँ पर हमें बायस नहीं बनाना है कि मार्केट अभी बुलिश है क्योंकि हम इंट्राडे ट्रेडर है कि मार्केट यहाँ पर बेरिश है, कुछ भी हो सकता है। लेवल्स पे अभी फ़िलहाल फोकस करो यहाँ पर कुछ दिन के लिए कि जब तक कुछ क्लियर नहीं हो जाता है तब तक, ठीक है। तो अभी क्या प्लानिंग कर सकते हैं, देखो यहाँ पर आ, क्या हुआ। अभी ये कुछ लेवल्स मैंने मतलब आज मैं ट्रेड कर रहा था, दो तीन दिन में मैंने यहाँ पर ट्रेड किया, मतलब मंडे को एक छोटा सा स्टॉप लॉस वहाँ पर हिट हुआ है, थोड़ा सा एग्रेसिव में, मतलब एग्रेसिव मतलब एक वो मेरा आर आर रेशियो के हिसाब से थोड़ा सा एग्रेसिव एंट्री, मतलब सीधे ब्रेकआउट पे एंट्री ले लेती, मतलब वो आप समझते हो ना कंपाउंडिंग है, वो सेटअप था एक हिसाब उसके हिसाब से। तो एक छोटा सा स्टॉप लॉस मतलब मंडे को रहा, बाकी दो दिन यहाँ पर अभी ग्रीन में यहाँ पर क्लोज हुए। कल का भी ठीक ठाक डे रहा, आज का भी अच्छा दिन यहाँ पर रहा। तो मतलब अभी फ़िलहाल ये वीक यहाँ पर ग्रीन में हमारा चल रहा है ओवरऑल, ठीक है। तो अभी देखो यहाँ पर क्या है, न्यूट्रल लेके जाना चाहते तो हम ज़्यादा अभी स्ट्रक्चर चार्ट पैटर्न के ऊपर यहाँ पर फोकस नहीं करेंगे, बस सपोर्ट रेसिस्टेंट पे क्या है, कौन सा मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल है उसके ऊपर ही यहाँ पर हम मेन फोकस करने वाले हैं। तो देखो अभी इसको आज जो लेवल मैंने बना के रखे शायद वो भी अभी हम उसको आगे कंटिन्यू कर सकते हैं, तो उसी के ऊपर हम यहाँ पर बात कर लेते हैं क्या है। तो देखो सिंपल सा और कुछ नहीं। अगर मैं थोड़ा सा एडजस्ट अगर करना चाहूँ तो मेरे ख्याल से कुछ ज़्यादा है नहीं, परंतु आप नंबर्स पे यहाँ पर फोकस करना कि मैं आपको यहाँ पर क्या कहना चाह रहा हूँ। तो ठीक है, तो देखो मैं अगर लॉन्ग साइड अगर मैं प्लानिंग करना चाहूँ, लॉन्ग अगर मैं आ, मतलब मान लो कि मेरे को जाना है, अभी मार्केट ओपन कहाँ पे होता है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। तो सिंपल सा मैं आपको कहूँगा कि बीच में कहीं पर भी मार्केट ओपन होता है आ, तो उसको आप मतलब वो मत करिए, समझ रहे हो ना कि उसको आप या तो फिर सपोर्ट पे आने दो या तो फिर रेसिस्टेंस पे जाने दो। किसी भी लेवल का ब्रेकआउट या रिवर्सल प्लानिंग आपको करना है, समझ रहे हो ना कि अगर बड़ा गैप अप हो गया तो हमें वहाँ पर कुछ नहीं करना है। फिर आपको क्या करना है, ये सपोर्ट ब्रेकडाउन होने का वेट करना है, समझ गए। अगर गैप डाउन यहाँ पर हो जाता है कहीं यहाँ कहीं ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास या यहाँ कहीं आसपास, तो फिर हमें क्या करना है, या तो फिर सपोर्ट ब्रेक डाउन हो जाए या तो फिर वहाँ से हम रिवर्सल की प्लानिंग करेंगे। फिर समझ रहे हो ना, ये सपोर्ट पे ये कब कौन सा ब्रेक डाउन हो जाएगा तो हमें प्लानिंग करना है, कहाँ पे नहीं करना है वो मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ, ठीक है, कहाँ से हम रिवर्सल ढूंढना है। तो पहले लॉन्ग साइड की अगर मैं बात कर लूँ, कहाँ पे हम लॉन्ग साइड प्लानिंग कर सकते हैं। अगर मान लो यहाँ पर साइडवेज ओपनिंग देखने को मिल जाती है तो ये दो लेवल्स हमारे पास यहाँ पर रहेंगे। कौन सा, एक का ट्वेंटी थाउजेंड वन हंड्रेड का, अगर इसको ब्रेकआउट करता है तो मैं वहाँ पे लॉन्ग साइड के लिए प्लानिंग करूँगा, परंतु कैसे, एकदम टाइट स्टॉप लॉस रख के, क्योंकि ये इतनी बड़ी रैली यहाँ पर आ चुकी है, समझ रहे हो। बाकी अभी अगर रैली के साथ साथ अगर हम देखें तो एक कोई भी हमें यहाँ पर हेल्थी करेक्शन रिट्रेसमेंट देखने को नहीं मिला है। अगर हम यहाँ पर फिब रिट्रेसमेंट लेवल यहाँ पर लगाए, अगर जो भी लोअर एरिया जो यहाँ पर है हमारा, कि एक हम जो मानते हैं फिब रिट्रेसमेंट के हिसाब से, तो एक भी हेल्थी रिट्रेसमेंट हमें यहाँ पर देखने को नहीं मिला है। हेल्थी रिट्रेसमेंट किसको कहते हैं हम यहाँ पर, कि मान लो कि पॉइंट थर्टी एट परसेंट या फिफ्टी परसेंट, लास्ट हम ये सिक्सटी वन परसेंट जो एक गोल्डन रेशियो की एक मतलब मजबूती, समझ रहे हो ना, तो ये अभी तक हमें यहाँ पर देखने को नहीं मिला है, तो वो आपको समझ लेना है। तो आ, इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि अगर यहाँ से अगर मान लो ब्रेकआउट दे के ऊपर जा रहा है, साइडवेज ओपनिंग दे के, तो थोड़ा हल्का सा आप वहाँ पर आ, थोड़ा सा सावधानी के साथ आ, एक प्रॉपर कंफर्मेशन, ब्रेकआउट कंफर्मेशन, मतलब एक हायर हाई स्ट्रक्चर बनता हुआ देखने को मिलता है। डबल बॉटम सपोर्ट के आसपास यहीं कहीं डबल बॉटम टाइप, मतलब कुछ भी एक पॉजिटिव कैंडलस्टिक्स पैटर्न जो भी आपको यहाँ पर सूटेबल है, मतलब ब्रेकआउट, रिटेस्ट और कंटिन्यू, मतलब वहीं पर ही आपको हायर हाई स्ट्रक्चर देखने को मिल जाएगा। तो ऐसे स्ट्रक्चर को आपको फॉलो करना है, जब तक वो नहीं मिलता है तब तक आपको बाइंग साइड प्लानिंग नहीं करना है। मतलब उससे क्या होगा कि एक आपको प्रॉपर स्टॉप लॉस, मतलब जो भी स्विंग लो है उसी को स्टॉप लॉस बना के आपको आगे कंटिन्यू करना है, एक वो बन जाएगा, समझ रहे हो ना।
तो प्रॉपर कंफर्मेशन और प्रॉपर स्टॉप लॉस और टाइट स्टॉप लॉस के साथ, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ आपको प्लानिंग करना है, है ना। टारगेट क्या रखेंगे, अभी यहाँ पर ऑल टाइम हाई है तो परफेक्ट तो आपको लेवल बता नहीं सकेंगे, परंतु आपको पता है हर एक पचास पॉइंट पे निफ्टी कुछ ना कुछ वहाँ पे रिएक्शन करता है, तो वहाँ पे आप चाहो प्रॉफिट बुकिंग करो या स्कैल्पिंग प्लानिंग करो या तो फिर आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस प्लानिंग करो, वो आपकी मर्जी, ठीक है। बाकी अभी डाउन साइड की अगर बात करो तो डाउन साइड देखो क्या है यहाँ पर, अगर आज के दिन का अगर मैं यहाँ पर सिनेरियो देखूँ, ये क्या हुआ कंसोलिडेशन या मतलब एक दो दिन का हम यहाँ पर देखें, इसको हम भूल जाए, ये गैप अप के मतलब ये समझ लो ना कि एक गैप अप है, इसको हम थोड़ा सा काउंट नहीं करेंगे, परंतु ये क्या हुआ मार्केट यहाँ पे आया, यहाँ पर एक कंसोलिडेट किया और इसको ब्रेकआउट किया, तो ये लेवल क्या है, ये हमारा ब्रेकआउट लेवल है। तो अगर ये ब्रेकडाउन करता है, ब्रेकडाउन मतलब क्या है, कौन सा लेवल है, ट्वेंटी थाउजेंड थर्टी का लेवल, समझ रहे हो। अभी ये ब्रेकडाउन करता है तो ही मैं यहाँ पर long sorry short side planning करूँगा, परंतु कैसे शॉर्ट साइड एग्रेसिव नहीं जाना है, हल्का फुल्की क्वांटिटी में मतलब यहाँ पर काम करेंगे। कैसी क्वांटिटी में, क्योंकि अगर ये देखें, अगर हम थोड़ा सा बड़े टाइम फ्रेम पे देखें तो ये जो यहाँ पर अगर मैं आपको वन आवर पे अगर लेके जाऊँ, मतलब आप समझ जाओ कि जो कुछ जो मतलब बड़े स्ट्रक्चर यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ है, हो सकता है यहाँ पर मतलब ये जो ब्रेकआउट है ये मैंने जैसे कि कहा है कि हेल्थी रिट्रेसमेंट अभी तक नहीं आया, तो यहाँ पर कहीं भी ये कोई भी लेवल से यहाँ पर रह सकता है। अगर मान लो यहाँ से ये इसने ब्रेकआउट किया, मैं एग्रेसिव क्यों नहीं जाने के लिए कह रहा हूँ, यहाँ से बीच में कहीं से भी आपको बाउंस या तो फिर बाइंग आती हुई देखने को मिल सकती है, क्योंकि ये देखेंगे आप कि जब भी यहाँ पर मतलब ये मार्केट ने इसने फॉल किया था तो एक गैप डाउन यहाँ से ओपन करके मतलब करके इसने फॉल करने की शुरुआत की थी और आज जाके इसने इसको ब्रेकआउट किया। तो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल हमारा कौन सा मोस्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट कि 19,850, ये हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा। उसके ऊपर क्या रहेगा, कभी भी मतलब बाइंग आती हुई देखने को मिल सकती है, या तो फिर मार्केट होले होले यहाँ पर आ, वो क्या कहते हैं फॉल करता हुआ हमें देखने को मिल सकता है। कहीं पर भी आपको नॉइजी मोमेंटम देखने के चांसेस यहाँ पर रह सकते हैं। इसके नीचे ही थोड़ा सा आप एग्रेसिव आप अपनी क्वांटिटी बढ़ा सकते हो, ठीक है। तो ये रहेगा यहाँ पर कि हो सकता है मतलब ये समझ लो कि जब तक ट्वेंटी थाउजेंड के ऊपर एक बाय the tip, मतलब एग्रेसिव नहीं, जैसे कि मैंने कहा हेल्थी रिट्रेसमेंट, इसको हमें यहाँ पर भूलना नहीं है। दूसरा यहाँ पर क्या है कि अगर मान लो यहाँ पर ट्वेंटी थाउजेंड ही मैंने लेवल क्यों निकाला, यहाँ पर मैंने ब्रेकआउट ही कंसोलिडेशन आपको वही मैंने क्यों काउंट करा, चलो उसको हम भूल जाते हैं। दूसरा यहाँ पर क्या है, तीस मिनट भी अगर देखें एक मतलब स्विंग चेंज या ट्रेंड रिवर्सल की अगर बात करें तो तीस मिनट पे एक अच्छा खासा हमें लेवल पॉइंट हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। वहाँ पर अगर देखें तो ट्वेंटी, चलो इंडिकेटर भी हटाओ, इंडिकेटर हर कोई मतलब ये ई एम ए को यहाँ पर फॉलो नहीं करोगा, सिर्फ मैं कर रहा हूँ या कोई और कर रहा होगा, मतलब कुछ चुनिंदा लोग ही यहाँ पर हो गए। दूसरा यहाँ पर क्या है, अगर हम देखें तो ये चलो ये सिमेट्रिक ट्रे मतलब ट्रायंगल जो यहाँ पर जो मैंने इसको बनाया था इसको भी मैं थोड़ा सा करेक्ट कर देता हूँ। क्या है करेक्ट में, मतलब इसको मैं यहाँ से ये वीक टू वीक मतलब जो यहाँ पर बनी है वीक टू वीक इसको हम मैं बना लूँ कि यहाँ से अगर मान लो कि ये इसने क्या है, अगर मैं यहाँ पर लाइन चार्ट मतलब आप लाइन चार्ट पे थोड़ा सा टाइम फ्रेम अगर बड़ा कर दोगे तो डबल टॉप टाइप यहाँ पर बन जाएगा। मतलब ये क्या है नेक लाइन यहाँ पर एग्जैक्टली वो आपको कहाँ पे मिलेगा, ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास। मतलब आप समझ रहे हो ना कि twenty thousand thirty twenty thousand number, ये थोड़ा सा आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। स्ट्रक्चर प्रॉपर मैं आपको क्यों नहीं कह रहा हूँ कि एग्रेसिव सेलिंग नहीं करना है, वो रीज़न आप समझ ही रहे होंगे कि यहाँ पर बहुत ही मार्केट नॉइजी रहने का चांसेस है, ट्रैप में आप फंस सकते हो, मार्केट कंसोलिडेशन यहाँ पर मतलब साइडवेज जा सकता है। बहुत से रीजन है क्यों कि जब तक कि 80 मतलब 850 ब्रेकडाउन नहीं होता है तब तक आपको एग्रेसिव प्लानिंग नहीं करना है। छोटे मोटे ट्रेड मा यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हो। दूसरा यहाँ पर अगर क्या है, अगर मैं इसको ट्रेंड लाइन को थोड़ा यहाँ से खींचना चाहूँ तो भी आपको कहीं ना कहीं ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास, मतलब ये समझ लो ना कि यहाँ से मान लो ये नीचे आया और ये ट्वेंटी थाउजेंड मतलब ब्रेकडाउन रीटेस्ट, और इसको मतलब आप थोड़ा सा आप आ, कितना कंटिन्यू लंबा आप यहाँ से खींच सकते हो, ठीक है, वो आपके ऊपर बाकी आपको देखना है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के ये कैसे प्लानिंग करना है, ठीक है। ये रहेगा सेटअप यहाँ पर। ये ब्रेकडाउन के बाद हम फर्स्ट टारगेट ये रखेंगे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ। मैं कहूँगा आपको स्कैल्पिंग अगर अच्छा खासा यहाँ पर एक कैंडल्स यहाँ पर देखने को मिल जाता है, अगर आप हॉरिजॉन्टल लेवल्स को यहाँ पर फॉलो कर रहे हो तो ठीक है। अगर बाकी आप ये ट्रेंड लाइन ये सब आप अगर देख रहे हो तो फिर आपको ब्रेकडाउन रिटेस्ट और कंटिन्यू के बाद आप थोड़ा सा लंबा टारगेट लेने की कोशिश कर सकते हो। तो ये फर्स्ट सपोर्ट हमारा रहेगा नाइनटीन थाउजेंड फिफ्टी, मतलब नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड फिफ्टी, और सेकंड रहेगा सपोर्ट nineteen thousand eight hundred fifty. बाकी आपको पचास पचास पॉइंट पे, जैसे कि मैंने कहा, आपको हर एक पॉइंट्स पे कुछ स्विंग मतलब मार्केट रिएक्ट करता हुआ देखने को मिल जाएगा निफ्टी, तो वहाँ पे आप प्रॉफिट बुकिंग या ट्रेलिंग अपने हिसाब से प्लानिंग कर सकते हो, ठीक है। बाकी 850 ब्रेक डाउन हुआ तो वहाँ से हमें एक और भी बहुत ही बड़ा फॉल जो एक रिट्रेसमेंट का जो हमने प्लानिंग किया वो फिर 38% या वो आप समझ लो 50 या गोल्डन रेशियो या पूरा शॉर्ट टर्म ट्रेंड रिवर्सल भी कुछ भी यहाँ पर हो सकता है, ठीक है। ये रहेगा यहाँ पर, तो लेवल्स पे यहाँ पर फोकस करना और बाकी हल्का फुल्का आपको इंट्राडे पे मतलब ट्रेड प्लान कैसे करना है, कोई लोअर लो लोअर हाई बन रहा है, कोई डबल टॉप या बन रहा है, कोई डबल बॉटम बन रहा है सपोर्ट एरिया के आसपास, तो ये थोड़ा सा सोचने मतलब वो ध्यान रखना। बाकी अभी क्या है, बैंक निफ्टी की अगर बात करें, अभी बैंक निफ्टी के चार्ट के ऊपर हम यहाँ पर चलते हैं कि बैंक निफ्टी में क्या रहेगा, यहीं से ही हम चेंज कर लेते हैं। चलिए, अरे भैया क्यों लोड नहीं हो रहा है, इसको मैं क्लोज करूँगा। अच्छा सॉरी, तो अभी बैंक निफ्टी का चार्ट यहाँ पर ओपन कर दे, तब तक का हम यूएस में थोड़ा सा नज़र डालें तो वहीं पर ही मतलब जिगजैग चल रहा है अभी क्रूड ऑयल भी, तो थोड़ा सा संभल के यहाँ पर अभी उनका क्या नंबर्स आने वाला है मुझे कुछ खास पता नहीं है, तो आप देख लेना, क्योंकि अगर कुछ हो सकता है अच्छा बुरा न्यूज बेसिस मोमेंटम भी हमें कुछ देखने को मिल सकता है। ठीक है, ये सेटअप आज का मेरा मतलब यहाँ पर मैंने ट्रेड प्लान किया था आज का है, इसको चलो निकाल देते। तो अभी देखो आपको क्या करना है, बैंक निफ्टी की अगर बात करूँ तो ब्रेकडाउन पॉइंट्स हमारे पहले सॉरी ब्रेक, हाँ चलो शॉर्ट साइड की प्लानिंग कर लेते हैं। शॉर्ट साइड का पहला अगर मैं बात करूँ आपको तो ये जोन आपको यहाँ पर दिख रहा है, क्यों अभी यहाँ पर मैं आगो आगे आपको लेके जाता हूँ। यही लेवल हमने यहाँ पर क्यों चूज़ किया और समझ रहे हो ना ये लेवल क्यों इतना इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अगर आप देखोगे डबल टॉप बन के यहाँ पर गिरा था, उसका नेकलाइन भी आ रहा है, इसने ब्रेक डाउन रीटेस्ट और कंटिन्यू, तो ये लेवल्स हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, मतलब सपोर्ट रहेगा कि अगर इसके ऊपर है तब तक हमें कोई बड़ा सेलिंग प्लानिंग नहीं करना है। लेवल्स आप यहाँ पर ध्यान में ले लो, मतलब लेवल्स मतलब ये स्विंग ओवरऑल आप मतलब ये 45,600 के आसपास अगर मैं आपको यहाँ पर लाइन चार्ट पे भी अगर दिखाऊँ कुछ तो आपको देखने को आ रहा है, समझ में आ रहा है कि यहाँ पर मार्केट ऊपर आया, यहाँ से एक फॉल दिया, मतलब इसने यहाँ से ब्रेकआउट, मतलब इसने अपना स्ट्रक्चर बरकरार रखते हुए मतलब हायर हाई हाई लो, यहीं पर ये स्विंग हाई है। तो ये आपको समझ जाना है कि इसी के नीचे हमें सेल साइड के लिए प्लानिंग करना है। इसके ऊपर आप समझ लो कि क्या करना है, कैसे स्ट्रक्चर आगे कंटिन्यू करना है। हो सकता है यहाँ से ये आया नीचे, यहाँ से सपोर्ट लेके आगे भी जा सकता है। तो ये ब्रेकडाउन किया सिक्स हंड्रेड आप पकड़ के चलो राउंड नंबर यहाँ पर, तो टारगेट क्या रहेंगे हमारे पास, तो forty five thousand three hundred fifty का टारगेट यहाँ पर लेके चल सकते हैं। Forty five thousand three fifty, उसके नीचे हम थ्री फिफ्टी के बाद वन थर्टी का फोर्टी फाइव वन थर्टी, अभी आपको पता होगा वन थर्टी कितना इम्पोर्टेंट, आगे भी वो सपोर्ट की तरह काम कर चुका है, तो आप यहाँ पर ट्रैक करके चल सकते हो। ये रह गए नीचे की साइड वन आवर पे। बाकी हम अगर रिवर्सल की अगर ये सब आपको मैं दिखाऊँ तो।
अगर मान लो कि ये ब्रेकडाउन करता है तो हम यहाँ तक नीचे आ सकते हैं। फिर मतलब इंट्राडे की बात नहीं कर रहा हूँ कि इंट्राडे में अभी हो सकता है एक दो दिन या कुछ भी हो, परंतु अगर ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल और ब्रेकडाउन हुआ तो फिर आपको समझ जाना कि अगर सस्टेन करता है ये वो सब, इसलिए चार्ट के हिसाब से या मतलब लेवल के हिसाब से यहाँ पर चलो। अभी बाय साइड की अगर मैं बात करूँ तो बाय साइड के लिए देखो आपको यहाँ पर इन लेवल्स पे यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना है। एग्रेसिव मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल अगर मैं 46,000 राउंड नंबर है यहाँ पर, तो वहाँ पर मैं आपको एक जोन बना के दूंगा। बाकी बीच में हर्डल है, मार्केट अभी कहाँ पे ओपन होता है उसके ऊपर डिपेंड करता है। बहुत बड़ा गैप अप ओपन होता है तो उसको चेस मत करना, या तो फिर सपोर्ट ब्रेकडाउन होने दो वहाँ तो, या तो फिर वहाँ पर कोई रेंज बनने की वेट करो, ठीक है। मतलब यहाँ पर गैप अप हो ओपन हुआ तो यहाँ पर आप 15 मिनट या कोई भी 15 मिनट 30 मिनट का कैंडल बनने के बाद वहाँ पर किसी भी हाई लो ब्रेकआउट होता है तो आप ऐसे वो छोटा सा अगर स्टॉप लॉस बनता है तो वहाँ पे आप उस उस हिसाब से प्लानिंग कर सकते हो। या तो फिर कुछ नहीं, सिंपल सा वेट करो, या तो सपोर्ट एरिया पे आसपास आने दो, या फिर इसको ब्रेक करके नीचे जाने की वेट करो, या तो फिर यहाँ से मतलब इसने गैप अप दिया यहीं से फिर ये सपोर्ट लेके ऊपर जाने का वो आप देखो, ठीक है। बाकी तब तक अगर समझ में नहीं आ रहा है तो मेरे ख्याल से आपको गैप अप पे चेज नहीं करना चाहिए। अभी ये रहा यहाँ पर बाय साइड के लिए कैसे प्लान कर सकते हैं। यहाँ पर अगर मान लो इसी के अंदर ओपन हुआ, अगर यहीं पर ही ब्रेकआउट करता है जो निफ्टी में हमने प्लानिंग किया उसी के हिसाब से यहाँ पर चलेंगे। टारगेट क्या रहेगा यहाँ पर, मैंने टारगेट की अगर मैं बात करूँ तो मतलब जो पिछला हमारा ऑल टाइम हाई है उसी को हम लेके यहाँ पर चलेंगे। Forty six two fifty three hundred का लेवल यहाँ पर हमारे पास रहेगा। बाकी डेढ़ सौ डेढ़ सौ पॉइंट आप आप आगे ट्रेल करते हुए चल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर ये रहेगा हमारा, यहाँ पर ब्रेकआउट के बाद ये टारगेट। डाउन साइड की अगर बात करूँ तो यहाँ पर हल्का फुल्का आप स्कैल्पिंग ट्रेड यहाँ पर फाइंड कर सकते हैं और यहाँ से आपको हो सकता है फिर अगेन बाउंस देखने को मिल सकता है। वो किस हिसाब से मैंने आपको समझा दिया ऑलरेडी। अगर गैप डाउन यहाँ पर हो जाता है यहीं कहीं आसपास तो फिर आपको ये ब्रेकडाउन होने का या तो फिर आज का दिन का हाई ब्रेकआउट होने का यहाँ पर वेट करना पड़ेगा। मतलब इस लेवल को मैं यहाँ पर अगर मान लो निकाल दूँ तो आपको ये दो पॉइंट्स के बाहर ही या तो फिर आपको इस सपोर्ट से आ, कोई रिवर्सल या कोई डबल बॉटम टाइप पैटर्न यहाँ पर ढूंढ के यहाँ से लॉन्ग टाइप मतलब प्लानिंग कर सकते हो। यहाँ पर आप टारगेट, फिर ये फर्स्ट टारगेट, ये सेकंड टारगेट, आप ऐसे प्लानिंग कर सकते हो। या, या तो फिर आप यहाँ से बाय करो, या तो फिर यहीं कहीं ओपन हुआ और यहीं से ही सीधा ऊपर जा रहा है तो इसका ब्रेकआउट या इसका ब्रेकडाउन होने का यहाँ पर वेट करो, ठीक है। तो ये रहेगा। अभी ऑप्शन चेन पे यहाँ पर हम चले तो निफ्टी का यहाँ पर देख ले, बैंक निफ्टी का मेरे ख्याल से अभी देखने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि आज ही उसका एक्सपायरी ख़त्म हुआ है और कुछ खास हुआ मतलब होगा नहीं डेटा में।
यहाँ पर नंबर्स के हिसाब से देखें तो बुलिश देखने को मिल रहा है, मतलब उतना भी कुछ खास स्ट्रॉन्ग नहीं है, हालांकि है परंतु बहुत ही बड़ा स्ट्रॉन्ग नहीं है कि ये बढ़ता ही जाएगा बढ़ता ही जाएगा। अगर मान लो कि जैसे कि मैंने आपको कहा कि गैप अप ओपनिंग देखने को मिल जाती है तो फिर आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। समझ रहा हूँ ना कि अभी इतनी बड़ी रैली के बाद मतलब वो आई है तो अभी गैप अप ओपनिंग होगा और एक्सपायरी डे है तो सीधा आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी और मार्केट आपको फॉल करता हुआ देखने को मिल सकता है। ठीक है, ये कुछ हो सकता है, मतलब समझ रहे हो ना ये। और बाकी पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस के ऊपर अगर देखें तो मतलब ट्वेंटी थाउजेंड वन हंड्रेड पे एक अच्छा खासा ओ आई है, जो अभी करंट लेवल के हिसाब से अगर देखें तो उसके ब्रेकआउट के बाद ही नेक्स्ट टारगेट हम कैसे पचास पचास पॉइंट टू हंड्रेड तक मतलब लेके जाना है। वहाँ पर एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। सपोर्ट की अगर बात करें तो ट्वेंटी थाउजेंड मतलब जो चार्ट पे हमने डिस्कस किया वही मोस्टली यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो अभी कुछ खास है नहीं बैंक निफ्टी में, मेरे ख्याल से अभी देखने की ज़रूरत है नहीं। तो बस वीडियो हमारा इधर ही ख़त्म करेंगे। वीडियो आपको अच्छा लगा वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर करिए। तो बस वीडियो देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।